ओम शांति। आज 23 अक्टूबर 2021 है। आज हम लेंगे कंट्रोलिंग पावर। कंट्रोलिंग पावर अर्थात अपने मन को जब चाहे, जैसे चाहे, जितना समय के लिए चाहे, उस स्थिति में स्थित कर पाना, इसी को ही कंट्रोलिंग पावर कहेंगे। और इस कंट्रोलिंग पावर को लाने के लिए जितना हम मन को, मन के संकल्पों को शुद्ध करेंगे और एकाग्रता की बहुकाल के अभ्यास करेंगे, तभी ये कंट्रोलिंग पावर हमारे अंदर आएंगे। सुनते हैं आज का Slogan. दिव्य गुणों के आधार पर मन, वचन और कर्म करना ही दिव्यता है। आज के इस कलयुगी दुनिया के अंदर भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो गुणवान हैं, चरित्रवान हैं, परंतु जो उनके अंदर गुण हैं उसको देख करके क्या हम ये कह सकते हैं कि उनके अंदर दिव्य गुण है? दिव्य गुण आखिर क्या है? किसको कहेंगे दिव्य गुण? वास्तव में जो गुण हमें देवत्व की ओर ले जाए, जिस गुण को धारणा करने से हमारे अंदर की जो दिव्यता है वो झलके, हम भी देवताओं के समान पूजन योग्य, गायन योग्य बन जाए, वही दिव्य गुण है। और ऐसे दिव्य गुणों की धारणा परमात्मा के श्रीमत के आधार से ही हो सकता है। परमात्मा जो ज्ञान का सागर शिव बाबा है, उनके जो ज्ञान, रूहानी ज्ञान है, उसको हम अपने जीवन के अंदर व्यवहारिकता में उतारते हैं तो जो पहले से ही हमारे अंदर विशेषता है वह गुण है, वो भी दिव्य बनने लगते हैं। क्योंकि जब उस रूहानी ज्ञान को, उस श्रीमत को जब हम अपने जीवन में धारण करते हैं, अर्थात जो हम सोचते हैं, जो हम बोलते हैं, जो हम करते हैं, उसमें हम अपने रूहानी ज्ञान को धारण करते हैं, तो हर सोच, हर वचन, हर कर्म में दिव्यता आने लगती है। अर्थात पवित्रता की जो शक्ति है वो आने लगती है। पवित्रता ही दिव्यता का मूल आधार है। और सोच में पवित्रता अर्थात मन सदा निर्मल हो, मन सदा शुद्ध हो। वाणी में पवित्रता अर्थात सच्चाई और सभ्यता हो।
कर्म में पवित्रता अर्थात निमित्त और निर्माता की भावना हो, तो यही दिव्यता है। और धीरे-धीरे इन सब दिव्य गुणों को जब अपने जीवन में धारण करते हैं बाबा के श्रीमत के आधार से, तो धीरे-धीरे उन दिव्य गुणों के पीछे-पीछे और कई दिव्य गुण भी आने लगते हैं, क्योंकि दिव्य गुणों की आपस में बहुत गहरा कनेक्शन है। तो एक दिव्य गुण धारण करेंगे तो अनेक दिव्य गुण हमारे अंदर आती जाएगी और इस प्रकार से हमारा जीवन संपूर्ण रूप से दिव्य और पवित्र रूप बन जाएंगे, अर्थात दिव्यता की झलक और फलक दिखाई देगी। इसी को ही दिव्यता कहा जाता है, जो दिव्य गुणों की धारणा से स्वतः ही आ जाती है। ओम शांति।